स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY CTET point YouTube channel पर। आज के इस Video में हम लोग कोठारी आयोग के बारे में अध्ययन करेंगे, जो हमारा उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के आयोग के नाम से भी जाना जाता है, कोठारी कमीशन। इसका एक और नाम है भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ। ये दोनों एक ही चीज़ है, बस दोनों का नाम अलग है। तो इस Video में हम लोग कोठारी आयोग से जुड़े सारे बातों का अध्ययन करेंगे। मैं राजन कुमार रोशन स्वागत करता हूं आप सभी को अपने YouTube channel RKR STUDY CTET point पे। तो चलिए जानते हैं कि इस Video के अंतर्गत हम लोग कोठारी आयोग से जुड़े किन किन चीज़ों का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि कोठारी आयोग क्या है, फिर जानेंगे कि कोठारी आयोग के लागू करने का क्या कारण था, ऐसा कौन सा कारण आ गया कि हमें कोठारी आयोग बनाने और फिर उसे लागू करना पड़े। इन सारे चीज़ों को जानेंगे। साथ ही साथ हम लोग यह भी जानेंगे कि कोठारी आयोग का प्रतिवेदन क्या है और कोठारी आयोग के सुझाव एवं सिफारिशें क्या-क्या है, इन सारे चीज़ों को हम लोग जानेंगे। चूँकि यह एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है इसलिए Video थोड़ा सा लंबा होगा, बट कोई नहीं, आप इसे अंत तक देखिएगा, आपको सारी चीज़ें आसानी से एकदम सरल लैंग्वेज में समझ में आ जाएगी, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना आश्वासन मैं दे सकता हूँ। तो Video को स्टार्ट करता हूँ और सबसे पहले जानते हैं हम लोग कि कोठारी आयोग के संदर्भ में कुछ बातों को जानते हैं। जैसे कि हमारा जो 14 जुलाई सन उन्नीस सौ चौंसठ को अपने प्रस्ताव में भारत सरकार ने आयोग की नियुक्ति की थी और इस आयोग के अध्यक्ष जो थे वो थे प्रसिद्ध शिक्षाविद प्रोफेसर डी एस कोठारी। उन्हीं के नाम पर इस आयोग का नाम कोठारी कमीशन भी पड़ा। हमारा जो भारतीय सरकार है वो अपने प्रस्ताव में 14 जुलाई सन उन्नीस सौ चौंसठ को इस आयोग को जो है नियुक्ति की थी और इस जो आयोग है कोठारी आयोग, भारतीय शिक्षा का ये जो आयोग है, यह इसका जो अध्यक्ष थे वो थे प्रसिद्ध प्रोफेसर थे एक, जिनका नाम है डी एस कोठारी, ठीक है। और उन्हीं के नाम पे इस आयोग का नाम भी कोठारी कमीशन या कोठारी आयोग पड़ा है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं और जानते हैं कोठारी आयोग के संदर्भ में। तो यह जो शिक्षा आयोग है इसका गठन भारत सरकार के पारित प्रस्ताव दिनांक 14 जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ के अनुसार के आदेशानुसार किया गया है। डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में गठित इस आयोग का कार्यकाल इससे पहले गठित सभी कमीशन से कहीं ज़्यादा लंबा था। यानी कि यह जो हमारा कोठारी आयोग बना है इसका कार्यकाल इससे भी पहले बहुत सारे शिक्षा आयोग बने हैं, जिससे इस आयोग का कार्यकाल जो था वह सबसे लंबा था, यानी सबसे ज़्यादा दिनों तक इसी आयोग के कार्यकाल चला था, जिनके अध्यक्ष थे डी एस कोठारी। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कोठारी आयोग के संदर्भ में। तो डॉक्टर कोठारी के अतिरिक्त इस आयोग के जो सदस्य थे वो और भी लोग थे। उनमें से डॉक्टर कोठारी के साथ साथ बात करें तो सत, सोलह सदस्य थे और इनके अलावा और भी सोलह सदस्य थे, जिनमें से ग्यारह हमारे भारतीय थे और पांच जो सदस्य थे वे विदेशी लोग थे। इस आयोग के सचिव पद पर जो थे वो थे भारत के ही जेपी नायर थे, जो सलाहकार शिक्षा मंत्रालय को सौंपा गया था, ठीक है।
आगे हम लोग बढ़ेंगे कोठारी आयोग में, तो यह 2 अक्टूबर को ही इस आयोग ने लगभग डेढ़ साल के दौरान बीस, देखिए इस आयोग का जो बनना जो था वो स्टार्ट हुआ था 2 अक्टूबर को ही, यानी 2 अक्टूबर से ही यह प्रारंभ हुआ और लगभग डेढ़ साल के दौरान 20 जून उन्नीस सौ छियासठ को अपनी रिपोर्ट सरकार के सामने प्रस्तुत कर दी। इसीलिए इस आयोग का जो नाम है उसमें भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर के आपको छियासठ इस तरह का नाम देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि देखिए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ को ही यह स्टार्ट हो गया था, लेकिन डेढ़ साल के लगभग डेढ़ साल के दौरान जो है बाद में 20 जून उन्नीस सौ छियासठ को अपनी रिपोर्ट को इस आयोग ने जो है अपनी रिपोर्ट को भारतीय सरकार के सामने प्रस्तुत की थी। इसीलिए इस आयोग का नाम उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ भी कहीं-कहीं आपको देखने को मिल सकता है, इसलिए बिल्कुल आपको कंफ्यूज होना ही नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। चलिए और भी इस टॉपिक के डीपली और जाते हैं तो हमें मिलेगा कि कोठारी आयोग लागू करने का ऐसा क्या कारण थे जिससे हमारा कोठारी आयोग जो है वो लागू करना पड़ा। तो देखिए इसके बहुत कारण हैं, जिसमें से कुछ प्रमुख कारण निम्नलिखित है। जैसे हमारा जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो स्वतंत्रता मिलने के पश्चात जो थे वह भारत ने देश की पारंपरिक परंपराओं एवं मान्यताओं के अनुरूप आधुनिक समाज की आवश्यकता तथा आकांक्षाओं को मद्देनजर रखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली का विकास करने का प्रयत्न किया। हमारा जब हमें जब स्वतंत्रता मिली अंग्रेजों से उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें स्वतंत्रता मिली, तब हमारे देश के कुछ शिक्षाविद मिल के वो चाहें कि हमारी जो परंपराएं हैं और मान्यताएं हैं उसके अनुरूप उसकी आकांक्षा आवश्यकता को मद्देनजर रखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली को विकास किया जाए, और इसके लिए उन्होंने अनेकों कदम उठाए गए, लेकिन शिक्षा प्रणाली का विकास समय की आवश्यकता अनुसार नहीं हो सका। तब जाकर के क्या हुआ कि हमारा जो है कोठारी आयोग का वहाँ पे लागू करने बनाया गया और इसे लागू किया गया। तो इसका क्या उद्देश्य था, हमें जो कोठारी आयोग लागू करने के क्या उद्देश्य थे, तो हमारे देश में जो थी वो शासन व्यवस्था और जीवन के तरीकों में धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र की स्थापना करना, ये हमारा पहला उद्देश्य था जो हमें कोठारी आयोग से वहाँ पर पूर्ति हो रही थी। दूसरा इसी तरह के और भी कई कारण थे, जैसे जनता की निर्धनता का अंत करना यानी गरीबी को दूर करना, और भी जैसे सभी लोगों के लिए रहन सहन का उचित स्तर बनाना, ये भी एक उस समय की प्रमुख समस्या थी। कृषि का आधुनिकीकरण करने के उद्योग, कृषि का आधुनिकीकरण करेंगे और उद्योग को तीव्र से, तीव्रता से विकास करेंगे, यह भी इसका एक उद्देश्य था और इसको लेकर भी हमारा कोठारी आयोग में इसमें चर्चा की गई है। ठीक है, आधुनिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का प्रयोग तथा पारंपरिक आध्यात्मिक मूल्यों के साथ सामंजस्य को प्राप्त करना, यह भी हमारा कोठारी आयोग लागू करने का एक उद्देश्य था। ठीक है, इन सारे बातों को मद्देनजर रखते हुए एक आयोग का गठन किया गया और जिसका अध्यक्ष थे डी एस डॉक्टर डी एस कोठारी। और उन्होंने इस आयोग के फलस्वरूप अपनी जो रिपोर्ट है वो सरकार को दी और मंजूरी प्राप्त की और उन्हीं के नाम पे ये जो हमारा कोठारी आयोग है यह लागू हुआ उन्नीस सौ छियासठ में। ठीक है, देखिए इसी का इन्हीं सब कारणों से हमारा कोठारी आयोग बना था। और कोठारी आयोग का प्रतिवेदन की अगर हम बात करें तो कोठारी आयोग का जो प्रतिवेदन था इसको देखिए, कोठारी आयोग ने अपने व्याप्त कार्य क्षेत्र को तेरह दलों में विभक्त किया। कितने दलों में विभक्त किया? तो तेरह दलों में। ये एक बहुत ही एक नंबर का यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि कितने दलों में विभक्त किया था, तो वो हमारा तेरह दलों में विभक्त किया था। ठीक है, इसके लिए उन्होंने एक साथ कार्य समिति का निर्माण किया और इस आयोग ने 21 माह तक निरंतर भारतीय शिक्षा के विभिन्न भागों का अध्ययन किया। मैंने पहले ही बताया था कि लगभग डेढ़ सालों तक तक 21 माह तक क्या है कि विभिन्न शिक्षा के विभिन्न भागों का अध्ययन किया, तब जाकर के क्या है कि अपने प्रतिवेदन को वो क्या है कि 29 जून 1966 को उस समय के तत्कालीन शिक्षा मंत्री थे हमारे श्री एम सी छागला, उनके सामने प्रस्तुत किया अपनी रिपोर्ट को। वो 21 माह तक निरंतर अध्ययन, विभिन्न भागों का अध्ययन करते हुए समीक्षा किया, फिर जाकर के 29 जून 1966 को शिक्षा मंत्री श्री एम सी छागला के सामने प्रस्तुत किया गया। ठीक है, और इस प्रतिवेदन या फिर कहें तो इस रिपोर्ट की शिक्षा एवं राष्ट्रीय लक्ष्य कहा जाता है। ये हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण है कोठारी आयोग के प्रतिवेदन को, आप इसे हमेशा याद रखेंगे। इसके प्रमुख तिथि है उसको याद रखेंगे और उस समय का जो शिक्षा मंत्री श्री एम सी छागला थे उन्हें भी आप याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक में और जानते हैं कि कोठारी आयोग के द्वारा दिए गए सुझाव एवं सिफारिशें कौन-कौन सी है, यानी कोठारी आयोग ने हमें क्या-क्या चीज़ें बताई हैं, किस तरह की बदलाव की जानी चाहिए प्रारंभिक शिक्षा में, वो सारे चीज़ों को एक एक पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग यहाँ पर पढ़ने का प्रयास करते हैं और एक एक चीज़ों को बड़े ही बारीकी से समझते हैं और जानते हैं। चलिए सबसे पहला जो हमारा है, देखिए सबसे पहले हम यह बात करें कि कोठारी आयोग में कई प्रकार की सिफारिशें की गई हैं जिससे हमारा प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली जो है वो और उत्कृष्ट हो सके। कोठारी आयोग जो है वो प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली पर विशेष फोकस किया है और उसको अधिक उत्कृष्ट बनाने के लिए अनेकों कदम उठाए हैं, अनेकों सिफारिशें की हैं, अनेकों सुझावों को दिया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि कोठारी आयोग के प्रमुख सुझाव एवं सिफारिश कौन-कौन से हैं। देखिए ये हमारा सबसे पहला यहाँ पर आएगा शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्य। देखिए आपको बहुत से बुक में, बहुत से वीडियो में, बहुत जगह पे आपको क्या है कि ये नंबरिंग मिलेगा, जैसे एक दो तीन चार करके, तो कहीं पे आपको पहले शिक्षा रहेगा, फिर कहीं पे कोई और चीज़ रहेगा, तो उससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये सारे के सारे सुझाव हैं, कोई लोग अपने किसी सुझाव को पहले बता रहे हैं तो कोई लोग उसी सुझाव को दूसरे तीसरे स्थान पर रख रहे हैं, तो इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको याद नहीं रखना है कि पहले नंबर में शिक्षा ही आएगी, पहले नंबर में और भी सुझाव आ सकती है जो मैं आगे बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्य, ये हमारा था पहली सिफारिश कोठारी आयोग की। इसमें क्या कहा गया है कि शिक्षा तथा राष्ट्रीय लक्ष्यों के संदर्भ में कोठारी आयोग ने कहा है कि शिक्षा को लोगों के जीवन का आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं के अनुरूप होनी चाहिए, जिससे उनका आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक विकास करके राष्ट्रीय लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। और इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आयोग ने कुछ सुझाव दिए हैं। वह सुझाव कुछ इस प्रकार से है। चलिए एक एक सुझाव को देखते हैं। देखिए, इस की इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आयोग ने जो सुझाव दिए हैं वो है कि शिक्षक द्वारा उत्पाद में वृद्धि, सामाजिक एवं राष्ट्रीय एकता का विकास किया जाए, आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में तीव्रता लाया जाए, साथ ही साथ प्रजातंत्र को और भी सुदृढ़ता में तब्दील किया जाए और सामाजिक, नैतिक, आध्यात्मिक मान्यताओं का विकास तथा चरित्र का भी निर्माण किया जाए। इस उद्देश्य में हमारे आयोग ने इन्हीं सारे बातों पर चर्चा की है और अपनी रिपोर्ट में इन सारे बातों को रखी है। अगला जो दूसरा उन्होंने उद्देश्य बताया है वह है शिक्षा की संरचना एवं स्तर। शिक्षा की संरचना पर उन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया है और उन्होंने three plus two plus three इस तरह की पद्धति अपनाने को कहा है। ये जो पद्धति है three plus two plus three, ये आज हमारा नई शिक्षा नीति 2020 जब आई है तो इसमें ये बदल गई है। उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दिया हूँ, आपको वहाँ से मिल जाएगी। वैसे हम लोग कोठारी आयोग में ये तीन प्लस दो प्लस तीन का क्या मतलब था, इसको समझने का प्रयास करते हैं। चलिए देखते हैं। देखिए, तीन प्लस दो प्लस तीन में आता क्या है कि हमारा जो इस संरचना के तहत सामान्य शिक्षा की जो अवधि है वह भी दस वर्षों की रखी गई थी। ठीक है, कितने वर्षों की रखी गई थी? तो दस वर्षों की रखी गई थी, जिसमें प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभ होने से पूर्व तीन वर्ष यानी थ्री जो था वो तक पूर्व विद्यालय और पूर्व प्राथमिक शिक्षा का प्रबंध किया जाए। ठीक है, और प्राथमिक शिक्षा की अवधि जो थी वह सात से आठ वर्ष रखी गई थी तथा इसको भी दो भागों में बांट दिया गया, जिसमें से पहला था हमारा चार से पाँच वर्षों की और दूसरा रख दिया उसे तीन वर्षों की प्राथमिक स्तर, उच्च उच्च प्राथमिक स्तर। निम्न प्राथमिक स्तर कितने कितने वर्षों की थी? तो चार से पाँच वर्षों की, और उच्च प्राथमिक स्तर को रख दिया था तीन वर्षों की। ठीक है, आगे इन्होंने बताया है इस संरचना के आधार पे कि निम्न प्राथमिक स्तर की अवधि थी तीन या दो वर्ष और निम्न प्राथमिक स्तर का सामान्य माध्यमिक शिक्षा के साथ साथ व्यावसायिक शिक्षा का भी आयोजन किया जाएगा। यानी इस आयोग ने हमें बताया है कि निम्न प्राथमिक स्तर पर जिसकी अवधि तीन से दो वर्ष की रखी जाए और इस अवधि के दौरान व्यावसायिक शिक्षा का भी आयोजन किया जाए। दसवीं कक्षा एवं विशिष्ट कार्य, दसवीं कक्षा को विशिष्ट कार्यक्रमों की व्यवस्था समाप्त की जाए और माध्यमिक शिक्षा विद्यालय में हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी स्कूल को सम्मानित किया जाए। इन सारे बातों का आयोग ने अपनी रिपोर्ट में रखा है।
आगे उन्होंने बताई है शिक्षक की स्थिति पर। शिक्षक की स्थिति पर भी उन्होंने चर्चा की है और बताई है आयोग ने कि शिक्षण व्यवस्था में प्रतिभाशाली व्यक्ति को आकर्षित करने के लिए शिक्षक की आर्थिक, सामाजिक एवं व्यावसायिक स्थिति को उन्नत करना आवश्यक है। चूँकि शिक्षक ही हैं जो ज्ञान का भंडार देते हैं, बच्चों में ज्ञान भरते हैं, और उनकी अगर आर्थिक, सामाजिक और व्यावसायिक स्थिति अगर अच्छी नहीं रहेगी तो वो चीज़ों को अच्छे ढंग से नहीं दे पाएंगे। इसीलिए इस आयोग ने बताया है कि शिक्षकों की आर्थिक, सामाजिक एवं व्यावसायिक स्थिति को उन्नत करना है। इसके संबंध में आयोग ने निम्नलिखित सुझाव को दिया है जो हम अभी आपको बताने वाले हैं। इसके संदर्भ में आयोग ने बात की है, हमें बताया है कि भारत सरकार द्वारा शिक्षक का न्यूनतम वेतन निर्धारित किया जाए, यानी पूरे भारत में, पूरे सभी राज्यों में भारत के एक शिक्षक का न्यूनतम वेतन निर्धारित किया जाए और उसे ही सारे राज्यों में फॉलो किया जाए। ये कोठारी कमीशन का मानना था। सरकारी शिक्षक हो या फिर गैर सरकारी शिक्षक, सभी विद्यालय में एक समान वेतन क्रम लागू किया जाए, यानी सरकारी शिक्षक हो उसे भी सेम वेतन मिलना चाहिए और जो गैर सर-, सरकारी शिक्षक है जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं उसे भी समान वेतन मिलने का प्रावधान करनी चाहिए। प्रत्येक संस्था में शिक्षकों को कार्य संपादन संबंधी न्यूनतम सुविधाएं प्रदान की जानी चाहिए। कार्य संपादन संबंधी जो सुविधा कहने का तात्पर्य ये है कि वो जो शिक्षण देंगे बच्चों को तो उसमें आवश्यक सामग्री, जो शिक्षण सहायक सामग्री कह सकते हैं, उसकी सुविधाएं प्रदान की जानी चाहिए। सभी शिक्षकों को व्यावसायिक उन्नति के लिए उपयुक्त सुविधा प्रदान की जानी चाहिए। शिक्षक को भी व्यावसायिक उन्नति की जरूरत पड़ती है और उसके लिए भी आयोग ने अपना ये बताया है कि उसकी भी सुविधाएं उपलब्ध की जानी चाहिए, उसे शिक्षकों को दी जानी चाहिए। व्यक्तिगत विद्यालय में शिक्षकों की सेवा दशाएं सरकारी विद्यालयों के शिक्षकों की सेवा दशाएं के समान ही लागू करनी चाहिए, यानी जो हमारा प्राइवेट स्कूल है और जो हमारा सरकारी स्कूल है, दोनों स्कूल के जो शिक्षक रहेंगे और दोनों की जो शिक्षकों की सेवा दी जाती है, चाहे वह पैसे से हो या फिर कोई इस तरह की फैसिलिटीज़ दी जाती हो, दोनों को समान रहनी चाहिए। ये हमारा आयोग ने इस पर चर्चा की है। आगे उन्होंने बताया है शिक्षकों की स्थिति पर कि शिक्षक के लिए सरकारी गृह निर्माण योजना को प्रोत्साहन करना चाहिए, यानी कोई शिक्षक है जो दूर दराज घर है उनका और कहीं दूर जाके वे स्कूल में पढ़ाते हैं तो सरकारी गृह निर्माण योजना उन्हें भी मिलनी चाहिए। और शिक्षकों का चुनाव में भी भाग लेने पर किसी प्रकार की प्रतिबंध नहीं लगाया जाए, क्योंकि वो वो एक देश का नागरिक हैं और देश का नागरिक हैं तो उनका जो कर्तव्य है मतदान करना। इसीलिए कोठारी आयोग ने इस बात पर ज़्यादा फोकस किया है कि उन्हें शिक्षकों के चुनाव में भाग लेनी चाहिए और चुनाव में भाग लेने पर भी उन्हें किसी भी प्रकार की प्रबंध न की जाए, चूँकि लोकतंत्र देश है, यहाँ यहाँ हर व्यक्ति का मतदान करने का अधिकार है, इसलिए शिक्षक भी इस देश के नागरिक हैं, जनता है और उन्हें भी यह अधिकार दी जानी चाहिए, उनसे यह अधिकार किसी भी तरह से छीना नहीं जाए। इसीलिए आयोग ने इस बात को भी रिपोर्ट में रखा है। चलिए आगे जो हमारा यहाँ पर है वो है शिक्षक शिक्षा, यानी कि शिक्षक का प्रशिक्षण, ठीक है। तो इसके संदर्भ में आयोग कहता है कि आयोग ने शिक्षक प्रशिक्षण व्यवसाय को समुन्नत करने के लिए निम्नलिखित सुझाव को प्रस्तुत किए हैं। वो कौन-कौन से सुझाव है उसको देखिए। तो शिक्षा में एक विषय के रूप में स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में पढ़ाया जाए, प्रत्येक प्रशिक्षण संस्था में प्रसार सेवा विभाग की स्थापना की जाए, वही प्रशिक्षण विद्यालय के पाठ्यक्रम एवं विषय सामग्री को संशोधित किया जाए। इन सारे बातों को अपने आयोग ने रिपोर्ट में रखा है और सरकार से मंजूरी भी ली थी। उन्होंने साथ ही साथ यह भी कहा है कि प्रशिक्षण कॉलेज के शिक्षक के पास दो स्नातकोत्तर एवं शिक्षा की उपलब्ध शिक्षा की उपाधि का होना अनिवार्य है, यानी उन्हें जो एक तो उसकी डिग्री है वो होनी चाहिए और दूसरी साथ में कि उन्हें टीचिंग डिग्री भी होनी चाहिए। जो शिक्षक प्रशिक्षण की जो डिग्री आती है उसे भी मतलब वो भी कोर्स वे करे रहना चाहिए, कोई भी शिक्षक बने वो, ठीक है। अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए ग्रीष्मकालीन संस्था की व्यवस्था की जाए, यानी जो शिक्षक जो है वो अप्रशिक्षित हैं उसे ग्रीष्मकालीन में उन्हें प्रशिक्षण दी जाए, इसी को कहते हैं ग्रीष्मकालीन संस्था की व्यवस्था की जाए। ये भी कोठारी आयोग की गुहार थी अपने रिपोर्ट में। उन्होंने यह भी बताया है आयोग ने कि प्रत्येक विश्वविद्यालय एवं कॉलेज में नए शिक्षकों के लिए नियमित रूप से अनुस्थापना पाठ्यक्रमों की व्यवस्था की जाए। उन्होंने आगे जो बताया है शैक्षिक अवसरों की समानता पर उन्होंने फोकस किया है। इसके संदर्भ में आयोग कहते हैं कि शैक्षिक अवसरों की समानता के लिए आयोग ने निम्नलिखित सुझाव दिए हैं। वो कौन-कौन से सुझाव है तो चलिए उसको देखा जाए। तो निम्न प्राथमिक शिक्षक को भी निःशुल्क बनाने के लिए प्रयत्न किया जाए। हमारा जो निम्न प्राथमिक शिक्षा है उसे भी निःशुल्क बनाया जाए, आयोग ने इस बात को रखी है। और प्राथमिक स्तर पर बच्चे को पाठ्य पुस्तकें एवं लेखन सामग्री बिना बिना शुल्क के वितरण की जाए, यानी प्राथमिक स्तर जो आते हैं हमारे वन टू फाइव क्लास, उसमें बच्चे का जो पाठ्य पुस्तक है उसे निःशुल्क वितरण किया जाए, ठीक है। उन्हें बिना किसी शुल्क से पाठ्य पुस्तक या फिर लेखन सामग्री जो भी है उसे बिना शुल्क का ही बच्चों में वितरण किया जाए। ये हमारा कोठारी आयोग का सिफारिशें हैं, सुझाव हैं। माध्यमिक स्कूल एवं कॉलेज में पुस्तक घरों की व्यवस्था की जाए, यानी पुस्तकालय की व्यवस्था की जाए और माध्यमिक शिक्षा एवं उच्च शिक्षा संबंधी पुस्तकालयों में विद्यार्थी के लिए पाठ्य पुस्तकों का पर्याप्त मात्रा में मंगाकर व्यवस्था की जाए, जिससे क्या है कि बच्चों को, जो गरीब बच्चे हैं, जो पुस्तक खरीदने में के योग्य नहीं है, आर्थिक स्थिति उनका कमज़ोर है, वो विद्यालय से पुस्तक लेकर के अपने पठन पाठन की प्रक्रिया को आगे बढ़ा सके, उसको गरीबी की वजह से, एक पुस्तक की वजह से पढ़ाई छोड़नी ना पड़े। इसीलिए आयोग ने इस बात को सुझाव दी है कि प्रत्येक स्कूल में पुस्तकालय होनी चाहिए, कॉलेज में पुस्तकालय होनी चाहिए और साथ ही साथ उस पुस्तकालय में पर्याप्त पुस्तक भी होनी चाहिए। शिक्षा के सभी स्तरों पर प्रतिवान, प्रतिभावान गरीब विद्यार्थी के लिए छात्रवृत्तियों की व्यवस्था भी की जाए। आयोग ने इस बात को भी रखा है कि शिक्षा के सभी स्तर पर जो भी प्रतिभावान विद्यार्थी है और वो गरीब हैं, उसके लिए छात्रवृत्ति का व्यवस्था रखी जाए, की जाए। आगे बताया है उन्होंने विद्यालय शिक्षा का स्तर पर, आयोग ने विद्यालय शिक्षा स्तर पर भी चर्चा की है, सुझाव दिया है। तो आयोग ने विद्यालय स्तर के परिणाम में वृद्धि करने के लिए निम्नलिखित सुझाव को दिया है और उस सुझाव को चलिए हम लोग देखते हैं एक एक करके। कहते हैं कि आयोग यहाँ पे हमें बता रहा है कि प्रत्येक जिला में पूर्व प्राथमिक शिक्षा के विकास के लिए केंद्र स्थापित किया जाए, साथ ही साथ व्यक्तिगत संस्थाओं को भी इस शिक्षा में सहयोग के लिए प्रोत्साहन किया जाए और पूर्व प्राथमिक विद्यालय में के, के पाठ्यक्रमों को पर्याप्त मनोरंजक एवं लचीला बनाया जाए और माध्यमिक शिक्षा को व्यवसाय से जुड़ा जुड़ी बनाया जाए तथा कम से कम 50 परसेंट विद्यार्थी को व्यवसाय की ओर प्रेरित किया जाए। यानी कि हमारा जो यह जो आयोग है ये चाहता है कि हमारा माध्यमिक शिक्षा जो है इसे व्यवसाय से जोड़ दिया जाए, जिससे बच्चे स्वावलंबी बन सके, कुछ उपार्जन करने के योग्य बन सके और कम से कम 50 प्रतिशत विद्यार्थी जो है उसको व्यवसायों की ओर प्रेरित किया जाए कि वो व्यवसाय की ओर उन्मुख हों। इस तरह का सुझाव हमें कोठारी आयोग से मिलता है। आगे चलिए देखते हैं हम लोग। कह रहा है कि माध्यमिक शिक्षा के अवसरों को की समानता पर भी बल दिया जाए और बालिकाओं, अछूतों, जनजातियों में माध्यमिक शिक्षा का विस्तार करने के लिए विशेष कार्यक्रम का आयोजित किया जाए। चूँकि यह जो हमारा आयोग बना है यह उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के समय का है और उस समय छुआछूत की बहुत ज़्यादा प्रथा थी। बालिकाओं को पढ़ने से रोका जा रहा था, अछूतों को रोका जा रहा था, जनजातियों में शिक्षा की प्रसार प्रसार नहीं थी। तो माध्यमिक शिक्षा का विस्तार करने के लिए विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया जाए, इस आयोग का सुझाव था, जिससे बालिका भी शिक्षित हो सके, अछूतों को भी शिक्षा मिल सके और साथ ही साथ जो जनजाति के लोग आते हैं वह भी शिक्षित हो सके। ठीक है, चलिए आगे जो उन्होंने सुझाव दिया है वह दिया है विद्यालय का पाठ्यक्रम पे। हमारा विद्यालय का पाठ्यक्रम किस तरह की होनी चाहिए, इस पर भी आयोग ने अपनी सिफारिशें दी हैं, अपनी सुझाव को दिया है। तो आयोग कहते हैं कि विभिन्न स्तरों के पाठ्यक्रमों की रूपरेखा एवं एवं लिखित रूप से प्रस्तुत की जाए। ठीक है, कि आयोग के अनुसार जो है हमारा निम्न प्राथमिक शिक्षा में मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा में से कोई एक भाषा, गणित, पर्यावरण अध्ययन, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, कार्यानुभव एवं स्वास्थ्य प्रशिक्षण इत्यादि को सम्मिलित किया जाए। वहीं आयोग कहता है कि उच्चतर प्राथमिक शिक्षा में दो भाषाएं, मातृभाषा हो या फिर प्रादेशिक भाषा हो, हिंदी या अंग्रेजी, इन दोनों में से कोई एक, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, कला, कार्यानुभव, समाज सेवा, शारीरिक शिक्षा, नैतिक एवं आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा इत्यादि को सम्मिलित किया जाना चाहिए। वहीं आयोग कहती है कि निम्न माध्यमिक शिक्षा में तीन भाषाएं सम्मिलित की जाए, जिसमें से हमारा मातृ मातृभाषा आ जाएगी, प्रादेशिक भाषा, अंग्रेजी या फिर हिंदी, अंग्रेजी और हिंदी में से कोई एक भाषा, ठीक है। और गणित, विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, कला, कार्यानुभव, समाज सेवा, शारीरिक शिक्षा, नैतिक एवं आध्यात्मिक शिक्षा इत्यादि को सम्मिलित किया जाना चाहिए।
कोठारी आयोग उच्चतर माध्यमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में बताया है कि कोई दो भाषा एवं तीन वैकल्पिक विषय होनी चाहिए। जैसे हमारा हो गया कोई दो भाषा, कोई दो भाषा हो सकते हैं, जैसे हिंदी हो गया या फिर अंग्रेजी हो गया, कोई मातृभाषा है, कोई प्रादेशिक भाषा है, सब में से कोई एक, और वैकल्पिक विकल्प में से इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, तर्कशास्त्र, मनोविज्ञान, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, कार्यानुभव, समाज सेवा, कला, शिल्प, नैतिकता तथा आध्यात्मिक मूल्यों की शिक्षा इत्यादि को सम्मिलित किया जा सकता है। ठीक है, तो आयोग ने अपने पाठ्यक्रम के की रूपरेखा को इस, कुछ इस प्रकार से दर्शाया है। आगे हम लोग अगर बात करें कि विद्यालय प्रशासन का निरीक्षण की, तो इसमें आयोग ने क्या बताया है कि भारत में विद्यालय प्रशासन व निरीक्षण संबंधी कार्यक्रम को प्रभावी बनाने के लिए आयोग ने निम्नलिखित सुझाव को दिए हैं। वह सुझाव कुछ इस प्रकार से है कि यदि कोई विद्यालय सही ढंग से संचालित नहीं किया जा रहा है तो राज्य सरकार को उसका संचालन अपने हाथ में ले लेनी चाहिए। किसी प्रकार की गड़बड़ी देखी जा रही है तो राज्य सरकार को फौरन उस विद्यालय का संचालन अपने हाथ में ले लेनी चाहिए। व्यक्तिगत विद्यालयों की प्रबंध समिति में शिक्षा विभाग के प्रतिनिधियों को भी सम्मानित किया जाना चाहिए। आयोग ने इस बात को भी बताया है कि प्रशासन एवं निरीक्षण दोनों को अलग किया जाए, जिससे प्रशासन कार्य जिला विद्यालय परिषद एवं निरीक्षण कार्य जिला विद्यालय अधिकारी को सौंपा जाए, जिससे क्या है कि वह दोनों परस्पर सहयोग कर सकेंगे, जिससे विद्यालय का समुन्नत विकास संभव हो सकेगा। ठीक है, प्रत्येक राज्य में राज्य विद्यालय शिक्षा परिषद की स्थापना की जाए। वहीं शिक्षा शिक्षण विधियाँ निर्देशन एवं मूल्यांकन के संदर्भ में आयोग कौन कौन सी बातों को रखा है, चलिए उसको जानते हैं। उसको जानते हैं। देखिए, विद्यालय में प्रयुक्त होने वाली शिक्षण विधियों और अधिक लचीला में सॉरी विद्यालय में प्रयुक्त होने वाली शिक्षण विधियाँ जो है वो अत्यधिक लचीला होनी चाहिए और साथ ही साथ क्या है कि गत्यात्मक बनाया जाए, जिससे क्या है कि शिक्षण विधियाँ जब लचीला और गत्यात्मक रहेंगे तो बच्चे को चीज़ चीज़ों को सीखने में ज़्यादा मदद मिलेगी वहाँ पे। और इसके संदर्भ में और भी आयोग ने बातें को रखी है, वो कुछ इस प्रकार से है कि शिक्षा में गतिशीलता लाने के लिए शिक्षकों में सृजनात्मकता गुणों का विकास किया जाए। साथ ही साथ पाठ्य पुस्तकों के लेखन एवं उनके निर्माण में राष्ट्र के प्रतिभाशाली शिक्षक को प्रोत्साहित किया जाए और प्रत्येक राज्य में पाठ्यक्रम निर्माण समिति का आयोजन किया जाए। साथ ही साथ मार्ग निर्देशन की प्रक्रिया का प्रारंभ प्राथमिक कक्षा के बालकों से ही किया जाए और प्राथमिक शिक्षकों को निर्देशन कार्यक्रम संचालन के लिए प्रशिक्षित किया जाए। कोठारी आयोग और भी कहते हैं कि माध्यमिक विद्यालय के लिए एक सलाहकार की नियुक्ति किया जाए और जिला स्तर पर निर्देशन ब्यूरो की स्थापना की जाए। जिला स्तर पर क्या है कि निर्देशन ब्यूरो की स्थापना भी किया जाए और प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन द्वारा मूलभूत कुशलताओं में विद्यार्थी की उपलब्धि को सुधारा जाए और साथ ही साथ उच्चतर माध्यमिक सॉरी उच्चतर प्राथमिक स्तर पर विद्यालय की उपलब्धि की जांच के लिए मौलिकता एवं निदानात्मक परीक्षाओं की का भी प्रयोग किया जाए और बाहरी परीक्षाएं वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से आयोजित की जाए तथा आंतरिक जो परीक्षा है वह व्यापक स्तर पर होनी चाहिए, जिसमें बालक के सभी पक्षों का मूल्यांकन परीक्षा ली जानी चाहिए। ठीक है, आयोग ने इन सारे बातों पर विशेष बातें रखा है। और निर्देशन, निर्देशों का माध्यम देखिए, निर्देश कहने का मतलब है कि हमारा जो भाषा का संचालन होगा उसका माध्यम कैसा होना चाहिए। तो कोठारी आयोग ने इस बात पर जोर दिया है कि विद्यालय तथा महाविद्यालय स्तर पर शिक्षा निर्देशन का माध्यम जो है वो राजकीय भाषा होनी चाहिए। जो उसके राज्य में जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया जा रहा है वही भाषा निर्देशों का माध्यम होना चाहिए। इसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए अंग्रेजी भाषा को भी विद्यालय से ही बढ़ावा देनी चाहिए, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय ज़रूरत में आपको अंग्रेजी मिलेगी। कोई भी बच्चे हैं उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जैसे ही जाएगा वहाँ उसके राजकीय भाषा से हट के उसे अंग्रेजी उसे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर। इसीलिए अंग्रेजी भाषा का जो विस्तार है, स्तर को बढ़ाने का जो प्रक्रिया है वह विद्यालय से ही रखी जाए, ऐसा कोठारी आयोग कहते हैं, उनका ऐसा ही मानना है। उसकी रिपोर्ट में इस तरह की बातें दर्ज की गई है। भाषाओं का अध्ययन देखिए, कुछ कोठारी आयोग में त्रिभाषा नाम का आप एक सूत्र इससे पहले आप कहीं भी पढ़े होंगे, तो ये क्या होता है देखिए, आयोग के अनुसार त्रिभाषा सूत्र को लागू करना चाहिए जो निम्नलिखित है। त्रिभाषा के अंतर्गत तीन प्रकार के भाषा आते हैं, जिसमें से हमारा पहला भाषा है वह है हमारा मातृ या फिर क्षेत्रीय भाषा, जो हमारा सबसे नज़दीकी भाषा था। दूसरी है केंद्र की सहकारी भाषा और तीसरी जो भाषा है वह है आधुनिक भारतीय यूरोपीय भाषा। इन तीनों भाषा को त्रिभाषी सूत्र कहते हैं और त्रिभाषी सूत्र में इन तीनों भाषा को लागू किया जाता है। तो यही था आज का हमारा टॉपिक कोठारी आयोग, कोठारी कमीशन उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ, जिसको हमने पूरे डिटेल से अध्ययन किया है। थोड़ा सा समय ज़्यादा लगा है, लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि यह वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको आने वाले एग्जाम में इससे सारे क्वेश्चन यहाँ ही से ही मिल जाएंगे, आपको कोई भी परेशानी ना होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। मैं राजन कुमार रोशन स्वागत करता हूँ आप सभी को फिर से RKR STUDY CTET point पे। इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप बने रहिएगा हमारे YouTube channel RKR STUDY CTET point पर। इस Video में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले Video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे channel RKR STUDY CTET point को। धन्यवाद।